नमस्कार, Competition Community के इस फास्ट ट्रैक रिवीजन कोर्स में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है पुखराज गिरी और इस एफटीआर सेशन में मैं डील कर रहा हूं छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन सब्जेक्ट में। और मैं आपको बता दूं, आज का जो एफटीआर वीडियो है उस वीडियो में मैं लेके आया हूं प्रश्न स्थानीय प्रशासन से। लास्ट वीडियो में हमने ग्रामीण स्तर पर देखा था और इस वीडियो में हम देख रहे हैं नगरीय स्थानीय प्रशासन पर आधारित कुछ प्रश्नों को। तो इससे पहले कि हम प्रश्नों पर जाएं, एक अनाउंसमेंट मैं आप लोगों को बता दूं कि हम Competition Community की तरफ से करा रहे हैं हर सप्ताह में रविवार के दिन 11 बजे ऑनलाइन टेस्ट। और यह जो टेस्ट है इसे देने के लिए आपको क्या करना है, तो शुक्रवार की रात्रि तक जाकर रजिस्टर कर लेना है हमारे वेबसाइट पर। यह जो रजिस्ट्रेशन है हर एक टेस्ट के लिए हर एक शुक्रवार को आपको करना होगा और रजिस्ट्रेशन के पश्चात ही आप उस टेस्ट को संडे को दे पाएंगे। तो ये हो गया अनाउंसमेंट। अब आ जाते हैं प्रश्नों पे। तो आज का पहला प्रश्न है, नगर पंचायत के प्रेसिडेंट इन काउंसिल के विषय में क्या सही नहीं। अब समझिए, प्रेसिडेंट इन काउंसिल इसे कहते हैं पीआईसी। यह पीआईसी क्या है? तो यह है एक समिति। अब यहां पर हम किसकी बात कर रहे हैं? तो बात कर रहे हैं नगर पंचायत के पीआईसी के बारे में। अब समझिए, नगर पंचायत का जब होता है चुनाव और इस चुनाव का जब रिजल्ट आता है उसके प्रकाशन के 15 दिनों के भीतर एक ऐसी बैठक बुलानी होती है जिसमें अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचन किया जाता है। किसका? तो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का। और ध्यान रखना, उपाध्यक्ष के निर्वाचन के 7 दिनों के भीतर अध्यक्ष के द्वारा पीआईसी या प्रेसिडेंट इन काउंसिल का गठन किया जाता है। तो क्या समझे, चुनाव के रिजल्ट के प्रकाशन के पश्चात 15 दिनों के भीतर एक ऐसी बैठक बुलाई जिसमें अध्यक्ष और उपाध्यक्ष निर्वाचित हुए और उपाध्यक्ष के निर्वाचन के 7 दिनों के भीतर अध्यक्ष के द्वारा गठन किया जाता है किसका? पीआईसी का।
अब ध्यान रखना, इस प्रेसिडेंट इन काउंसिल में अगर हम बात करें नगर पंचायत की, तो इसमें सबसे पहले रहने वाले हैं अध्यक्ष, और अध्यक्ष के अलावा पांच ऐसे सदस्य जो कि चुने गए हो निर्वाचित पार्षदों में से। पांच कौन से सदस्य? जो कि चुने गए हो निर्वाचित पार्षदों में से। अब ध्यान रखना, इस में कम से कम एक महिला, एक ओबीसी और एक एससी एसटी सदस्य का होना अनिवार्य है। क्या क्या अनिवार्य है? तो एक महिला का होना, एक ओबीसी का होना और एक एससी एसटी का होना अनिवार्य है। दूसरी बात आपको और बता दूं, अध्यक्ष जो है नगर पंचायत के, वही होते हैं इस पीआईसी के पदेन सभापति। कौन होते हैं? पदेन सभापति होते हैं। एक बात और बता दूं, पीआईसी के जितने भी सदस्य हैं वह अध्यक्ष के होते हैं प्रसाद पर्यंत। प्रसाद पर्यंत होने का तात्पर्य यह है कि निर्वाचित पार्षदों में से जो पीआईसी के सदस्य हैं उन्हें कभी भी अध्यक्ष के द्वारा हटाया जा सकता है और उनके स्थान पर किसी दूसरे निर्वाचित पार्षद को पीआईसी में लाया जा सकता है। तो प्रसाद पर्यंत होने का मतलब ध्यान रखना, कभी भी हटाया जा सकता है और उन्हीं के स्थान पर किसी और निर्वाचित पार्षद को, और निर्वाचित पार्षद का मतलब ध्यान रखना नगर पंचायत के ही निर्वाचित पार्षदों में से, ऐसा नहीं कि नगर निगम के निर्वाचित पार्षद को बना दिया, ऐसा नहीं कर पाएंगे। समझ में आया? तो पीआईसी हम समझ गए। अब हम देखते हैं ऑप्शंस को। तो ऑप्शन डी को पहले देखते हैं, एक सदस्य एससी एसटी वर्ग से होना। तो ये हमने देखा कि एक सदस्य जो है उसे एससी एसटी वर्ग से होना अनिवार्य है, मतलब ऑप्शन डी सही है। एक सदस्य अन्य पिछड़ा वर्ग से होना, तो यह भी हमने देखा कि एक सदस्य जो है उसका ओबीसी वर्ग से होना अनिवार्य है, मतलब ऑप्शन सी भी सही है। फिर हमने देखा कि एक महिला सदस्य का होना अनिवार्य है, मतलब ऑप्शन बी में दिया हुआ एक महिला सदस्य का होना भी सही है। तो ऑप्शन ए में आखिरी में क्या दिया हुआ है कि इसकी संरचना में अध्यक्ष के साथ कितने सात सदस्य होते हैं। लेकिन हमने देखा नगर पंचायत के संदर्भ में पीआईसी में कितने सदस्य, तो अध्यक्ष के अलावा पांच सदस्य होते हैं। तो ध्यान रखना यहां पर सात जो है वह गलत दिया है और हमें क्वेश्चन में क्या बताना है कि क्या सही नहीं है। तो हमने देखा ऑप्शन ए जो है वह सही नहीं है, इसलिए ऑप्शन ए जो है वह राइट आंसर होने वाला है आपके प्रथम प्रश्न का। एक चीज और बता दूं, नगर पंचायत की जगह अगर यह नगर पालिका परिषद होता तो नगर पालिका परिषद के संदर्भ में यह स्टेटमेंट सही हो जाता, क्योंकि वहां पर पीआईसी में अध्यक्ष के अलावा कितने सदस्य होते हैं, तो सात सदस्य होते हैं। बहरहाल यहां पर क्या पूछा है, यहां पर नगर पंचायत के संदर्भ में पूछा है, इसलिए यहां पर सात की जगह क्या होना चाहिए था, पांच होना चाहिए था। तो यह हो गया पहला प्रश्न। अब आ जाते हैं अपने दूसरे प्रश्न पे। अब दूसरा प्रश्न है मेयर इन काउंसिल से। तो देखिए, मेयर इन काउंसिल की अगर बात करें तो जैसे ही नगर पालिक निगम के चुनाव के रिजल्ट्स का प्रकाशन हुआ, पंद्रह दिनों के भीतर एक ऐसी बैठक बुलाई जाएगी जिसमें निर्वाचन होगा किसका, तो महापौर का, और किसका तो होगा सभापति का। इस सभापति के निर्वाचन के सात दिनों के भीतर महापौर के द्वारा गठन किया जाएगा किसका, एमआईसी या मेयर इन काउंसिल का। अब एमआईसी में ध्यान रखना इसकी संरचना कैसे रहने वाली है, तो महापौर और निर्वाचित पार्षदों में से 20 प्रतिशत पार्षद, कितने प्रतिशत, 20 प्रतिशत, जिसमें कम से कम दो महिला पार्षद हों, दो ओबीसी हों और एक एससी एसटी। इसके अलावा ध्यान रखना महापौर जो है वह रहेंगे कौन, तो पदेन सभापति रहने वाले हैं इस मेयर इन काउंसिल के। अब आ जाते हैं ऑप्शंस पे। तो ऑप्शन डी से शुरुआत करते हैं, देखते हैं क्या लिखा है। तो कम से कम एक एससी एसटी वर्ग का सदस्य होगा, तो बिल्कुल सही बात है, देख चुके हैं। ऑप्शन सी में लिखा है कम से कम दो महिला सदस्य होंगी, तो यह भी देख चुके हैं कि कम से कम दो महिला सदस्य होंगी। सभापति के निर्वाचन के 10 दिन के भीतर निर्वाचित पार्षदों में से एमआईसी का गठन किया जाएगा, ऐसा दिया हुआ है ऑप्शन बी में। ऑप्शन बी गलत होगा, इसलिए कि यह 10 नहीं, यह कितने दिन है, तो है 7 दिन। तो ध्यान रखें, नवीन संशोधन के अनुसार सभापति के निर्वाचन के 7 दिनों के भीतर, ना कि 10 दिनों के भीतर। और नगर पालिक निगम के महापौर द्वारा इसका गठन किया जाएगा। यह भी हमने देखा कि गठन कौन करता है, तो महापौर करता है इस एमआईसी का गठन। अब अगर हम विचार करें इन दिए हुए ऑप्शंस को, तो इनमें से तीन सही और एक गलत है। तब आप मुझे बताइए कि अगर आपको कोई एक चुनना है तो आप सही चुनेंगे कि गलत? तो देखिए सही तो तीन है, तो तीन ऑप्शन तो आप चुन नहीं सकते, आपका क्वेश्चन ही डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। तो यहां पर चुनाव किसका करना होगा? तो चुनाव करना होगा कि इसके संदर्भ में गलत क्या दिया हुआ है। तो गलत दिया हुआ है सभापति के निर्वाचन के 10 दिन के भीतर, मतलब ऑप्शन बी, और इसीलिए हमें चुनाव करना होगा ऑप्शन बी का, और ऑप्शन बी जो है वह सही उत्तर हो जाएगा इस द्वितीय प्रश्न का। तो I hope यहां पे एक्सप्लेनेशन आप लोग को समझ में आया कि क्यों मैंने ऑप्शन बी चुना। इसलिए कि ए, सी और डी तो तीनों सही थे, तो तीन को तो एक साथ चुन नहीं सकते, बी गलत है और एकमात्र ऐसा ऑप्शन है जो कि गलत है। तो आप स्वयं समझ सकते हैं कि यहां पर हमें किस ऑप्शन को चुनना है, तो हमें यहां पर गलत ऑप्शन को ही चुनना होगा। तो यह हो गया हमारा द्वितीय प्रश्न। अब आ जाते हैं हम अपने तीसरे प्रश्न पे। नगर पालिक निगम की अवधि के विषय में सही क्या है? पहला स्टेटमेंट दिया है महापौर का कार्यकाल जो है वह पांच वर्ष का होता है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है पार्षदों का कार्यकाल पांच वर्ष का होता है। तीसरा स्टेटमेंट कहता है नगर पालिक निगम की अवधि पांच वर्ष की होती है। चौथा स्टेटमेंट कहता है महापौर और पार्षदों का कार्यकाल निगम की अवधि पर निर्भर होता है। पांचवा स्टेटमेंट, यदि निगम पांच वर्ष की अवधि के पूर्व भंग कर दी जाए तो नई निगम पांच वर्ष की अवधि के लिए चुनी जाएगी। और आखिरी स्टेटमेंट कहता है यदि निगम पांच वर्ष की अवधि के पूर्व भंग कर दी जाए तो नई निगम पूर्व निगम की शेष अवधि तक बनी रहेगी। अब एक चीज को समझिए, अगर बात करें अवधि की तो ध्यान रखें चुनाव का जो रिजल्ट है उसके प्रकाशन के 30 दिनों के भीतर जो है वह पहली बैठक बुलाई जाती है और निगम की जो अवधि है इस पहली बैठक से होती है कब तक, तो पांच वर्षों तक। तो ध्यान रखना अवधि निगम की है पांच वर्षों की, इसका यह कतई मतलब नहीं है कि जो महापौर हैं उनका कार्यकाल भी पांच वर्ष का है और जो पार्षद हैं उनका कार्यकाल भी पांच वर्षों का ही होता है। अब यहां पे आप लोग को डाउट होने लगेगा कि नहीं जब ये पांच वर्ष के लिए है तो उनका भी पांच वर्ष का होगा, तो डाउट होना बहुत लाजमी सी बात है। यहां पे आप बारीकी से समझिए कि निगम का कार्यकाल तो पांच वर्ष का है, और जो महापौर और पार्षद होते हैं, महापौर और पार्षद होते हैं, उनका जो कार्यकाल है वह निर्भर होता है किस पे, तो ध्यान रखना निगम की अवधि पर। मतलब अगर निगम जो है वह विघटित हो जाए तीन वर्ष पे, तो इसका यह मतलब नहीं कि महापौर और पार्षद बने रहेंगे। अगर विघटन तीन वर्ष में हो जाए तो महापौर और पार्षद जो हैं वह भी पदमुक्त हो जाएंगे तीन साल के बाद, और नवीन चुनाव जो है उन्हें कराया जाएगा। तो समझ में आया आपको कि असल में अवधि निगम की पांच वर्ष की होती है और महापौर और पार्षदों का जो कार्यकाल है वह निर्भर करता है निगम की अवधि पर। तो निगम अगर पांच वर्ष की पूरी अवधि तक चले तो इनका कार्यकाल भी पांच वर्षों का, अगर निगम विघटित हो जाए तीन वर्ष में तो इनका कार्यकाल भी तीन वर्ष का हो जाएगा। तो यह कहना कि इनका कार्यकाल पांच वर्ष का होता है यह तो गलत हो गया ना। तो इस कंडीशन में आप देखो कि स्टेटमेंट वन और टू दोनों गलत हो जाएंगे। महापौर का कार्यकाल हमेशा पांच वर्ष का नहीं रहता और न ही पार्षदों का हमेशा पांच वर्ष का होता है। इनका कार्यकाल तो निर्भर करता है निगम की अवधि पर। तीसरा स्टेटमेंट, नगर पालिक निगम की अवधि पांच वर्ष की होती है, यह बिल्कुल सही बात है, अभी हमने देखा। चौथा स्टेटमेंट, महापौर और पार्षदों का कार्यकाल निगम की अवधि पर निर्भर होता है, यह बात भी मैंने आपको बताई कि इनका जो कार्यकाल है वो निगम की अवधि पर निर्भर होता है। अगला स्टेटमेंट कहता है यदि निगम पांच वर्ष की अवधि के पूर्व भंग कर दी जाए, मान लिया जाए कि निगम में महापौर और जो सभापति हैं उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव आ जाए, वह पास हो जाए और निगम जो है वह भंग हो जाए, उस कंडीशन में जो नई निगम है वह पांच वर्ष की अवधि के लिए चुनी जाती है। तो इसकी प्रक्रिया मैं आपको बताऊं तो ध्यान ये रखना कि सबसे पहले अगर अवधि पूर्व विघटन हो जाए निगम का, तो जो नई निगम का गठन होगा वह होता है बची अवधि के लिए। कब तक के लिए? तो बची हुई अवधि के लिए नई निगम का होगा गठन। और आपको बता दूं, अब यह बची हुई अवधि अगर है छह महीने से अधिक, तो उस कंडीशन में क्या होता है? तो बची हुई अवधि बस का चुनाव होता है।
और अगर है छह महीने से कम तो नई पांच वर्ष की अवधि का चुनाव होगा, या ऐसा भी हो सकता है कि राज्य सरकार तुरंत चुनाव ना कराए और बची हुई अवधि के निकल जाने के पश्चात फ्रेश पांच वर्षों का चुनाव एक साथ बाकी निगमों के साथ भी हो। यह असल में राज्य सरकार के हाथ में होता है कि तुरंत चुनाव कराया जाए कि नहीं, अगर अवधि छह महीने से कम की बची है। तो अवधि के संदर्भ में मैंने क्या बताया? अवधि के संदर्भ में यह बताया कि यदि निगम का विघटन जो है पांच वर्ष के कंप्लीट होने के पहले हो जाए तो चुनाव होता है बचे हुए अवधि के लिए। और बची हुई अवधि के संदर्भ में मैंने बताया कि छह महीने से अगर ज्यादा बची है तो सिर्फ बची हुई अवधि के लिए होगा, और अगर छह महीने से कम का समय बचा है तो फ्रेश पांच वर्षों के लिए नया इलेक्शन जो है या नया चुनाव जो है वह होगा। अब हम देखते हैं पांचवें स्टेटमेंट को, यदि निगम पांच वर्ष की अवधि के पूर्व भंग कर दी जाए तो नई निगम पांच वर्ष की अवधि के लिए चुनी जाएगी। यह स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। छठवां स्टेटमेंट है, यदि निगम पांच वर्षों की अवधि के पूर्व भंग कर दी जाए तो नई निगम पूर्व निगम की शेष अवधि तक बनी रहेगी। यह बात सही है, बची हुई अवधि के लिए आएगी और बची हुई अवधि के संदर्भ में जो दो क्लॉज हैं वो यहां मैंने बताए हैं, छह महीने से कम और छह महीने से ज्यादा के संदर्भ में किस प्रकार से चुनाव किए जाएंगे। अब हमें क्या करना था, तो इस क्वेश्चन में बताना था कि एक्चुअली सही क्या है। तो सही हमने देखा है कि स्टेटमेंट थ्री सही है, स्टेटमेंट फोर भी सही है और हमने देखा कि स्टेटमेंट नंबर छह भी सही है। अब अगर ऑप्शंस को देखें तो देखिए ऑप्शन डी में दिया है थ्री, फोर और सिक्स, और यही हमने देखा थ्री, फोर और सिक्स जो है यही सही है जो कि ऑप्शन डी में दिए हैं, इसलिए ऑप्शन डी जो है वह सही उत्तर होगा इस तीसरे प्रश्न का। अब हम आ जाते हैं अपने चौथे प्रश्न पे। नगर निगम का जो पार्षद है वह अपना त्याग पत्र किसे देता है? तो ध्यान रखें, अगर नगर निगम की बात करें और त्याग पत्रों की बात करें तो सबसे पहले है महापौर और उसके बाद है बचे पार्षद और सभापति। तो महापौर जो है वह तो देता है राज्य सरकार को लिखित में, और पार्षद और सभापति जो है यह अपना त्याग पत्र किसे देते हैं, तो देते हैं महापौर को। किसे देते हैं? तो महापौर को। तो यहां पर क्या पूछा गया है, नगर निगम के जो पार्षद हैं वह किसे देते हैं? तो मैंने आपको बताया पार्षद हैं वो किसे देते हैं, तो महापौर को देते हैं। महापौर ऑप्शन ए में दिया है। तो चौथे प्रश्न का सही उत्तर क्या है? तो ऑप्शन ए महापौर। अब आ जाते हैं अपने पांचवें प्रश्न पे, नगर पालिका परिषद के पार्षद की पदमुक्ति के संबंध में क्या सही है? तो ध्यान रखें, मैं बात करूं अगर पदमुक्ति की तो तीन स्तर हैं। एक तो है नगर पालिक निगम, उसके बाद है नगर पालिका परिषद और है नगर पंचायत। अब तीनों ही स्तर पे अगर किसी भी पार्षद की पदमुक्ति करनी है या होनी है तो उसके दो तरीके हैं। पहले तो है कलेक्टर द्वारा। कलेक्टर के द्वारा कैसे? तो अगर उसका आचरण अशोभनीय है तो जनहित में कलेक्टर द्वारा उस पार्षद को पदमुक्त किया जा सकता है, चाहे वह निगम क्षेत्र का पार्षद हो, पालिका क्षेत्र का पार्षद हो या पंचायत क्षेत्र का पार्षद हो। इसके अलावा अगर उसे निगम, पालिका या पंचायत हटाना चाहे तो उसे ध्यान रखें कुल पार्षदों के दो बटे तीन बहुमत से हटाया जा सकता है। और कब? तो ध्यान रखना इस समय भी कारण होगा अशोभनीय आचरण। और कारण क्या होगा? तो ध्यान रखना कारण होगा अशोभनीय आचरण। तो पद मुक्ति के संबंध में क्या देखा? तो निगम हो, पालिका हो या नगर पंचायत हो, अशोभनीय आचरण के कारण कलेक्टर द्वारा पार्षद को जनहित में हटाया जा सकता है, या निगम, पालिका या पंचायत चाहे तो कुल पार्षदों के दो बटे तीन बहुमत से भी पदमुक्ति कराई जा सकती है पार्षद की। कारण क्या होगा? तो कारण होगा अशोभनीय आचरण। तो यह हो गए पदमुक्ति के संदर्भ में कुछ पॉइंट्स। अब आ जाते हैं ऑप्शंस पे। ऑप्शन डी कहता है अशोभनीय आचरण के कारण परिषद किसी पार्षद को तीन बटे चार बहुमत से, तो मैंने आपको क्या बताया है, बहुमत कितना होगा दो बटे तीन, न कि तीन बटे चार, इसलिए ऑप्शन डी गलत होगा। ऑप्शन सी अशोभनीय आचरण के कारण परिषद किसी पार्षद को एक बटे तीन बहुमत से, यहां भी गलत दिया है, बहुमत कितना बताया है दो बटे तीन बताया है। ऑप्शन बी दिया है अशोभनीय आचरण के कारण जनहित में आयुक्त द्वारा, यह भी गलत है। मैंने आपको क्या बताया है, जनहित में किसके द्वारा, तो कलेक्टर के द्वारा।
ऑप्शन ए में दिया है अशोभनीय आचरण के कारण जनहित में कलेक्टर द्वारा। तो मैंने आपको क्या बताया, अशोभनीय आचरण के कारण जनहित में कलेक्टर के द्वारा पार्षद की पदमुक्ति की जा सकती है, जो कि ऑप्शन ए में दिया है। इसलिए ऑप्शन ए जो है यह आपके पांचवें प्रश्न का सही उत्तर होगा। इसके बाद हम आ जाते हैं अपने छठे प्रश्न पे। नगर पालिका परिषद के उपाध्यक्ष के निर्वाचन के विषय में क्या सही है? तो उपाध्यक्ष के निर्वाचन के विषय में मैं आपको बता दूं, सबसे पहले इसका जो निर्वाचन है वह किनके द्वारा किया जाता है, तो ध्यान रखना निर्वाचित पार्षदों के द्वारा अपने बीच में से ही उपाध्यक्ष का निर्वाचन किया जाता है। और अगर कभी कंडीशन आ जाए समान मत की, तो उस समय क्या होता है, तो लॉट सिस्टम से इसको डिसाइड किया जाता है। तो मैंने आपको क्या बताया उपाध्यक्ष के निर्वाचन के संदर्भ में कि निर्वाचित पार्षदों के द्वारा अपने बीच में से ही, मतलब निर्वाचित पार्षदों में से ही उपाध्यक्ष को निर्वाचित किया जाता है या उपाध्यक्ष का निर्वाचन किया जाता है। और समान मत की जब स्थिति पैदा हो जाए तब डिसीजन कैसे लेते हैं, तो लॉट पद्धति से इसको डिसाइड किया जाता है। अब आ जाते हैं किस पे, तो स्टेटमेंट्स पे। तो पहला स्टेटमेंट कहता है उपाध्यक्ष परिषद के सभी सदस्यों द्वारा चुना जाता है। तो मैंने आपको बताया निर्वाचित पार्षदों या निर्वाचित सदस्यों के द्वारा चुना जाता है, न कि सभी सदस्यों द्वारा, इसलिए यह स्टेटमेंट हो गया गलत। दूसरा स्टेटमेंट कहता है उपाध्यक्ष परिषद के निर्वाचित सदस्यों द्वारा चुना जाता है, तो यह बात तो बिल्कुल सही है, मैंने बताया आपको। तीसरा स्टेटमेंट कहता है परिषद के निर्वाचित सदस्यों में से ही उपाध्यक्ष निर्वाचित होते हैं, तो यह बात भी मैंने आपको बता दी कि निर्वाचित पार्षदों के द्वारा निर्वाचित पार्षदों में से ही उपाध्यक्ष को चुना जाता है। अगला स्टेटमेंट, समान मत आने पर पीठासीन अधिकारी निर्णायक मत दे सकता है। तो मैंने बताया समान मत की स्थिति अगर आ जाए तो डिसीजन कैसे होता है, लॉट सिस्टम से, ना कि पीठासीन अधिकारी के मत से। पांचवा स्टेटमेंट कहता है समान मत आने पर लॉट द्वारा निर्णय लिया जाता है, तो बिल्कुल सही बात है ये। और छठवां स्टेटमेंट कहता है मनोनीत सदस्य उपाध्यक्ष के तौर पर निर्वाचित हो सकते हैं, नहीं हो सकते हैं। उपाध्यक्ष के लिए मैंने आपको क्या बताया कि निर्वाचित सदस्यों में से ही उपाध्यक्ष निर्वाचित होते हैं, तो मनोनीत सदस्य कैसे जो हैं वह निर्वाचित हो जाएंगे, इसीलिए यह स्टेटमेंट है गलत। हमें क्वेश्चन में क्या बताना था, बताना था क्या सही है। अब सही के संदर्भ में देखिए तो दो सही है, तीन सही है और पांच सही है। ऑप्शंस को देखो तो ऑप्शन ए में ही दिया है दो, तीन और पांच, और इसीलिए ऑप्शन ए जो है वह सही ऑप्शन होगा आपके छठवें प्रश्न का। अब हम आ जाते हैं अपने सातवें प्रश्न पे। महापौर के निर्वाचन में शामिल हैं। अब देखते हैं कौन-कौन शामिल है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, नवीन संशोधन नगर निगम अधिनियम में हुआ है वर्ष 2019 में। इसके आधार पर महापौर का जो चुनाव है अब वह कैसा हो गया है, तो हो गया है अप्रत्यक्ष। और इसमें भाग कौन लेते हैं, तो ध्यान रखना इसमें भाग लेते हैं नगर निगम क्षेत्र में से प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदस्य। तो नवीन संशोधन के अनुसार महापौर का चुनाव कैसा हो गया है, तो अप्रत्यक्ष। भाग कौन लेता है, तो सिर्फ और सिर्फ निर्वाचित सदस्य। किस क्षेत्र से, तो नगर निगम क्षेत्र से। अब देखिए ऑप्शन डी को देखो तो क्या दिया है, नगर निगम क्षेत्र से निर्वाचन, तो यह पहले सही था, लेकिन नवीन संशोधन के अनुसार अब चुनाव अप्रत्यक्ष हो चुका है, इसलिए यह अब गलत है। ऑप्शन सी में दिया है नगर निगम के मनोनीत पार्षद, तो मैंने क्या बताया, सिर्फ और सिर्फ निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं, तो यह ऑप्शन गलत। डी दिया है नगर निगम के कुल पार्षद, अब कुल पार्षद में तो निर्वाचित भी आ जाएंगे, मनोनीत भी आ जाएंगे। चूंकि मैंने बताया सिर्फ और सिर्फ निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं, इसलिए यह ऑप्शन भी गलत। ऑप्शन ए में दिया है नगर निगम के निर्वाचित पार्षद, यही मैंने आपको बताया है, नगर निगम के जितने निर्वाचित सदस्य या निर्वाचित पार्षद होंगे वही भाग लेंगे महापौर के निर्वाचन में, और इसीलिए ऑप्शन ए जो है वह सही ऑप्शन है आपके सातवें प्रश्न का। सातवें के बाद हम आ जाते हैं अपने आठवें प्रश्न पे। क्या दिया है, नगर पालिका परिषद की प्रेसिडेंट इन काउंसिल में एक अध्यक्ष और सात सदस्य होते हैं। आपको ध्यान होगा पहले क्वेश्चन में ही मैंने एक्सप्लेनेशन में बताया था, नगर पालिका परिषद में प्रेसिडेंट इन काउंसिल में एक अध्यक्ष के साथ कितने सदस्य होते हैं, सात। स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। अगला स्टेटमेंट कहता है उक्त काउंसिल के सदस्य नगर पालिका परिषद के सदस्यों द्वारा चुने जाते हैं। तो मैंने बताया था उक्त काउंसिल के जो सदस्य हैं वह प्रसाद पर्यंत होते हैं, मतलब चुने भी किसके द्वारा जाते हैं, तो नगर पालिका परिषद के अध्यक्ष के द्वारा, और हटाए भी जाते हैं अध्यक्ष के द्वारा। लेकिन दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि काउंसिल के सदस्य नगर पालिका परिषद के सदस्यों द्वारा चुने जाते हैं, तो यह स्टेटमेंट तो हो गया क्या, गलत।
तीसरा स्टेटमेंट कहता है उक्त काउंसिल में कुछ सदस्य नगर पंचायत से नामांकित होते हैं। यह बात बिल्कुल सही नहीं है। अगर मेयर इन काउंसिल है तो सिर्फ और सिर्फ नगर निगम के प्रत्यक्ष रूप से चुने गए पार्षदों में से बनेंगे। अगर नगर पालिका परिषद है या नगर पंचायत है तो उस कंडीशन में पीआईसी में सिर्फ और सिर्फ प्रत्यक्ष रूप से चुने गए सदस्यों या पार्षदों में से ही इसका गठन किया जाता है। चौथे स्टेटमेंट की बात करें, नगर पालिका परिषद का अध्यक्ष उक्त काउंसिल का पदेन सभापति होता है। यह बात भी हम देख चुके हैं पहले ही क्वेश्चन में, बिल्कुल सही बात है ये। अगला स्टेटमेंट कहता है नगर पालिका परिषद के अध्यक्ष की अनुपस्थिति में वह उक्त काउंसिल की बैठक की अध्यक्षता करने के लिए एक सदस्य को मनोनीत करता है। तो अनुपस्थिति की स्थिति में ध्यान आप रखेंगे कि काउंसिल के जो अन्य सदस्य हैं वह अपने बीच में से ही किसी एक सदस्य को उस बैठक की अध्यक्षता करने के लिए चुन लेते हैं, ना कि अध्यक्ष किसी को मनोनीत करता है। इसीलिए यह स्टेटमेंट गलत है। आखिरी स्टेटमेंट है प्रेसिडेंट इन काउंसिल के सदस्य नगर पालिका परिषद के अध्यक्ष के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहते हैं। तो यह बात भी मैं बता ही चुका था कि पीआईसी हो चाहे एमआईसी हो, जो सदस्य होते हैं वह अध्यक्ष या महापौर जो भी है उसके प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहते हैं और इसीलिए यह स्टेटमेंट सही होने वाला है। अब सही स्टेटमेंट्स को हम देखें तो पहला स्टेटमेंट सही, इसके अलावा चौथा स्टेटमेंट सही और इसके अलावा छठवां स्टेटमेंट सही, मतलब दूसरा, तीसरा और पांचवा स्टेटमेंट गलत है। और हमें क्या बताना है, हमें यही बताना है कि क्या सही है। तो सही एक चार छह जो कि दिया है ऑप्शन ए में, इसलिए ऑप्शन ए जो है वह सही है आपके आठवें प्रश्न के लिए। नौवां प्रश्न अब है नगर पालिका परिषद से संबंधित नहीं है। यहां पर चार समितियों के नाम दिए हैं, तो मैं आपको बता दूं नगर पालिका परिषद से संबंधित जो समितियां हैं वह कौन-कौन सी। पहली तो है पीआईसी या प्रेसिडेंट इन काउंसिल, दूसरी समिति है सलाहकार समिति, तीसरी है मोहल्ला समिति, उसके बाद है वार्ड समिति और उसके बाद अंतिम है परामर्श दात्री समिति। तो कौन-कौन सी सम-, समितियां जो हैं जो कि नगर पालिका परिषद से संबंधित हैं, वो है पीआईसी, सलाहकार समिति, मोहल्ला समिति, वार्ड समिति और परामर्शदात्री समिति। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, लेखा समिति का गठन जो है वह निगम क्षेत्र में होता है, ना कि पालिका और पंचायत क्षेत्र में। तो हमें क्या बताना था, नगर पालिका परिषद से संबंधित नहीं है। तो हमने देखा परामर्शदात्री समिति तो संबंधित है, मोहल्ला समिति भी संबंधित है, वार्ड समिति भी संबंधित है, लेकिन लेखा समिति जो है, यह लेखा समिति असल में निगम क्षेत्र में होती है, न कि पालिका या पंचायत क्षेत्र में। इसलिए ऑप्शन डी लेखा समिति जो है वह सही आंसर है आपके नौवें प्रश्न के लिए। अब हम आ जाते हैं इस वीडियो के आखिरी प्रश्न पे। तो दसवां प्रश्न है, नगर पालिका परिषद के अध्यक्ष एवं पार्षद किनके समक्ष शपथ लेते हैं? तो सबसे पहले है नगर पालिक निगम, फिर है नगर पालिका परिषद और उसके बाद है नगर पंचायत। तो निगम में महापौर, सभापति और पार्षद, यह तीनों किसके समक्ष शपथ लेते हैं? तो ध्यान रखना, कलेक्टर के समक्ष लेते हैं शपथ। और पालिका और पंचायत क्षेत्र में अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और जो पार्षद हैं वह किनके समक्ष शपथ लेते हैं? तो ध्यान रखना, वह शपथ लेते हैं अनुविभागी दंडाधिकारी के समक्ष। किसके समक्ष लेते हैं? तो ध्यान रखना, अनुविभागी दंडाधिकारी के समक्ष लेते हैं शपथ। तो यहां पर क्या पूछा है, नगर पालिका परिषद के अध्यक्ष एवं पार्षद किनके समक्ष शपथ लेते हैं? तो किनके समक्ष लेते हैं? मैंने बताया अनुविभागी दंडाधिकारी के समक्ष लेते हैं शपथ। और इसलिए ऑप्शन बी जो है अनुविभागी दंडाधिकारी, वही है सही आंसर आपके इस दसवें प्रश्न के। तो यह थे छत्तीसगढ़ में शहरी स्तर पर जो स्थानीय प्रशासन है उसमें से कुछ दस अच्छे और कंसेप्चुअल प्रश्न।
मेरी मुलाकात होगी आपसे आने वाले वीडियोस में, जिसमें मैं लेके आने वाला हूं आप सभी के लिए संभाग परिचय, जिसमें हम एक-एक संभाग से डिटेल में कुछ प्रश्नों पर करेंगे चर्चा। तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और आप सभी से मुलाकात होगी मेरे आने वाले वीडियोस में। तब तक के लिए thank you and take care.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के YouTube Channel को Subscribe कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।